दिनेश्ट्रिवेदी का त्रिन्मूल कॉंग्रिस छोड़ कर जाना न पहली ऐसी घटना है और नहीं आखरी ऐसी घटना होगी लेकिन एक महत्वपूर्ण घटना है साथ ही एक साक्षातकार में दिनेश्ट्रिवेदी ने यभी कह दिया है कि पार्टी छोड़ कर वे ममता बनर जी को संदेश देना चाहते हैं कि वे अपने आप में कुछ सुधार करें यह संदेश क्या है और कित सुधार की बात हो रही है इस पर बात करेंगे हम आज के वीडियो में सबसे पहले देखिए दिनेश्ट्रिवेदी का अभी तक का राजनीती का सफर कैसा रहा है 1998 में ममता बनर जी ने जब कॉंग्रेस से अलग होकर त्रिनमुल कॉंग्रेस की स्थापना की थी तब इसके शुरुवाती संस्थापक सदस्यों में से एक रहे हैं दिनेश्ट्रिवेदी और साथ ही शुरू में जब दो महासची बनाए गए थे एक थे मुकलरॉय और एक थे दिनेश्ट्रिवेदी मुकलरॉय पहले ही भाजपा में सम्मिलित हो चुके हैं और अब दिनेश्ट्रिवेदी ने भी पार्टी छोड़ दी है ऐसे में संस्थापक सदस्यों में से कई नेता हैं जो अब दिनेश्ट्रिवेदी की पहचान एक सरल व्यक्तित्व के रूप में होती है और त्रिणमूल के कुछ परिश्क्रित और शिष्ट नेताओं के रूप में वे जाने जाते हैं साथ ही उन्होंने ममता बनर जी का काफी लंबे समय तक साथ निभाया और विभिन पद संभाले और उन्हें पिछले वर्षी राज्य सभा का सांसत बनाये गया था त्रिणमूल कॉंग्रेस की तरफ से ऐसे में त्रिणमूल कॉंग्रेस छोड़ कर जाने वाले नेताओं के दो कारण प्रमुक रूप से पाये जाते हैं पहला कारण तो यह कि त्रिनमूल कॉंग्रेस में उन्हें अपनी लिए कोई अफसर नहीं दिखता और वे पार्टी छोड़ देते हैं। दूसरा कारण यह कि त्रिनमूल कॉंग्रेस में उनका रहना मुश्किल हो जाता है। जब मैं कह रही हूं कि पिछले वर्षी उन्हें राजे सभा सांसत बनाये गया था यानि अप्रेल दो हजार चब्विस तक उनका राजे सभा सांसत का कारेकाल है। ऐसे में अवसर की कमी तो दिनेश्त्रिवेदी के लिए नहीं लगती बलकि दूसरा कारण हो ऐसे संभावना अधिक है। ऐसा क्या हुआ त्रिनमूल जो उनका पार्टी में रहना मुश्किल हो गया। सबसे बड़ी बात है अपमान। समय समय पर ममता बनर जी उन बड़े नेताओं का अपमान करती रहती हैं जिनके लिए उन्हें ऐसा लगता है कि वे उन पर हावी हो सकते हैं। ऐसी सारजनिक घटना 2012 मार्च में देखने को मिली जब दिनेश्त्रिवेदी रेल मंतरी थे और रेल बजट प्रस्तूत करने के कुछ दिनों बाद ही उन्हें रेल मंतरी का पद छोड़ना पड़ा था। ऐसा उन पर आरोप था कि उन्होंने ममता बनर जी से बिना पुछे रेल किराय में व्रिधी कर दी थी। 2012 में उस पद से हटाना एक काफी बड़े अपमान की बात थी और उसके बाद भी कई ऐसी घटनाए दिनेश्त्रिवेदी के साथ हुई जहां पर ममता बनर जी सामानी रूप से पार्टी कारे करताओं के सामने भी नेताओं का अपमान करती हैं यदि वे किसी को दबाना चाह कि उनके अकाउंट से उनकी जानकारी के बिना अपशब्द टूइट कर दिये जाते थे अमिच शाया नरेंदर मोदी के विरुद जो कि उन्हें पसंद नहीं है क्योंकि वे एक शिष्ट व्यभार करने वाले राजनेता हैं और ऐसी ही चीज होती थी कि प्रशान किशोर की टीम ही बताती थी कि क्या करना है किस रैली में क्या बोलना है और जब वे संसत से वापस आते थे तब भी उनसे पूछा जाता था कि क्यों उन्होंने वहाँ पर अपशब नहीं कहे सत्ताधारी पार्टी के नेताओं को ऐसे में वे हतुतसाहित हो गये थे और उन्हें लगा भी तरिनमूल कॉंग्रेस में एक तरह से ट्रेंड चल गया है जिसके कारण कई बड़े नेताओं ने पार्टी छोड़ी है जिसमें से एक बड़ा नाम शुभेंदू अधिकारी का है लेकिन ये सारी घटनाएं हाल की हैं ममता बनर जी की पार्टी में ये जो समस्याएं हैं अंतरदूंद को बढ़ावा देना नेताओं को अपमानित करना और चापलूसी करने वालों को आगे बढ़ाना वह शुरू से ही है दो हजार छे में पार्टी छोड़ने वाले पहले कुछ नेताओं में से एक रहे हैं पंकज बनर जी उन्होंने भी संस्थापक सदसे की हावी हो जाते थे अपने तरकों से अपने वाक चतुरता से और ऐसे में उनके उपर सारा ध्यान जा रहा था लोगों का ममता बनर जी को लगा कि वे उन पर हावी हो रहे हैं ध्यान देने वाली बातिया है कि वे 1972 में ही पहली बार विधायक बन गए थे और उस समय तक ममता बनर जी मातर एक छात्र एक्टिविस्ट थी तो ऐसे में वरिष्ठता और राजनीती में भी वे उनसे आगे थे लेकिन फिर भी ममता बनर जी को ये चीज़ बरदाश्ट नहीं हुई और उन्होंने धीरे धीरे उनसे responsibility कम कर दिया उनकी जिम्मेदारियां दूसरों को देना शुरू कर दिया सदन में भी उन्हें कम बोलने का अफसर दिया जाता था और जब इस चीज़ के प्रति उन्होंने खेट प्रकट किया तब ममता बनर जी ने सब के सामने उनका अपमान शुरू कर दिया और इस और संबंधियों से जब मेरे वरिष्ट जैदीक मजुंगदार ने बात की तो उनके अनुसार भी ममता बनरजीन जो उनका अपमान किया था और संस्थापक सदस्यों में से एक होने के नाते उन्हें जो सम्मान मिलना चाहिए था वन नहीं मिला इसकी कसक उन्हें अंतिम दिनो तक रही थी ऐसा ही एक दूसरा उदारण है अरुनवा घोश का जो भी संस्थापक सदस्यों में से एक रहे थे और पेशे से एक वकील होने के कारण संसद्य और वैधानिक मामलों में उनकी अच्छी पकड़ थी ऐसे में मीडिया के समक्ष वेत त्रिनमूल कॉंग्रेस के म परिवारवाद है और साथ ही CPIM की जो हिंसा राजनीतिक हिंसा की राजनीती थी वह भी त्रिनमूल कॉंग्रेस ने जारी रखी और इसलिए कई नेता जो त्रिनमूल कॉंग्रेस में यह सोचकर जुड़े थे कि सच में कुछ अलग करेंगे वैसा नहीं हो रहा क्योंकि प्रशांद किशोर की टीम जिसमें अधिकांश लोग बहरी हैं वे उन नेताओं को बताते हैं कि क्या करना है जो जमीनी स्तर से आए हैं इस चीज का प्रभाव काफी नेताओं पर पड़ा है और उनका मानना है कि अब यह पार्टी वह नहीं रही जो उन्होंने जॉइन की ममता बनर जी ने पार्टी की कमान प्रशांद किशोर और अभिशेग बनर जी को सौप दी है और यहीं उनकी असंतुष्टी का कारण है मैं हूं निष्ठा अनुश्री देखते रहें स्वाराजी